हेलो दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल रेश्मा बूटिक में तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको सिखाने वाले हैं अपनी कुर्ती के सामने में सुन्दर सा नेक डिजैन तो दोस्तो यहाँ पर हमने अपनी कुछ पेपर फोम ले रखिए अपने नेक बनाने के लिए और हमने को चाहिए इस तरीके से तो दोस्तो हमने अपनी पेपर फॉम को बीचा बीच सेंटर में इसको चिपका दिया है अपनी प्रेस की मदद से तो दोस्तो हमने यहाँ पर अपनी पेपर फॉम चुपका रखी पेपर फॉम की लंबाई हम आपको बताएते हैं तो दोस्तो पेपर फूम की लंबाई में रखी वो रखी 14 इंज तो दोस्तो हमने यहां से इसकी चौणाई रखी है वो 6 इंज रखी है और जो इसकी लंबाई रखी है वो 6.5 इंज रखी है और जो इसके नीचे रखा है वो 6.5 इंज रखा है कुछ इस तरहा है तो उसको हमने कटिंग कर लिया है करने के बाद में यहां पर हमने पेपर फॉम पहले से चिपका रखी है इस तरीके से और अब हम अपनी मशीन पा चलके इस पर फ्रिल बना के उस पर लगाते हैं तो दोस्तो हमने यहां पर 4 इंची चौड़ी अपने पट्टी कटिंग का रखी इसको प्रेसर का रखा है फोल्ड अब इस तरीके से हम इसमें डाल देंगे गेदर कुछ हमने इस तरीके से यहां पर रखेंगे और रखने के बादने हम इस तरीके इसमें गेदर डाल देंगे बाली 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 तो दोस्तो हमने यहाँ पर अपनी फ्रिल तयार कर लिए तयार करने बाद में इस तरीके से हम रखे और जितना हमें एक सलाई जो हमने लगाई है गेदर डाली है इसी सलाई पर हम सलाई लगा लेंगे एक्स्ट्रा फ्रिल को हम कटिंग कर लेंगे कटिंग करने के बाद में हमने देखी यहाँ पर कितनी फिनिशिंग से हमारी यहाँ पर फ्रिल आ चुकी है अब हमने यहाँ पर अपनी औरे पट्टी ली है औरे पट्टी लेने के बाद में इस तरीके से यहाँ पर एक्सा कर दे कर देंगे उल्टा इस पिरकार और जहां पर हमारा यह दबाओ है यहां पर हमने सलाही लगा रखी है इस तरीके से हम अपनी इस पाइपन को लगा देंगे तो दोस्तों हमारी पाइपन है औरे आपको औरे पाइपन कटिंग करना है और इस तरीके से लगा देंगे तो दोस्तो हमने यहां पर अपने यह पाइपिन लगा ली है पाइपिन लगाने बाद में इस तरीके से हम इसको फोल्ड करके और इसके उपर से पलट के और सलाई लगा देंगे कुछ इस तरह हाँ झाली की कुछ लगा है इसके पाइपिन लगा तो दोस्तो हमने यहां पर अपनी फिरिल लगा ली है हमारा नेक यहां बड़ी फिनिशिंग के साथ हो चुका है तयार तो दोस्तो यहां से यहां तक हमें लगाना एक पट्टी तो दोस्तो हमने एक रैट कलर की पट्टी ली है उसे हम नीचे रखेंगे कुछ इस परकार और कि इसको चला कर जमा लेंगे अपने नैक को हमें इस तरीके से हैं पर मिला लेना है मिलम को मिलाके और इस तरीके से रख लिने यहां पर हमें अच्छी तरीके से मजबूत कर देना है जो हमारे की सवी진द लिख लिख लें इस तरीके से दढ़ागया वगध्याइबimana काटने वाली है तो दोस्तों यहाँ पर हमारा neck design हो चुगा है complete अब हमें यहाँ पर कुछ लखना है अपने button तो दोस्तों हमारा neck हो चुगा है तयार अब हमें यहाँ पर कुछ लखना है अपने button तो दोस्तों हमने यहाँ पर ला रखे हैं कुछ button ना बूले चलिए दोस्तों हम आपको आपसे मिलते हैं कल नए वीडियो ने डिजान के संग ठैंक्स वर वाचिंग